दोस्तों, मैं सौरभ मलिक आप सभी का Only Top Study चैनल पर स्वागत करता हूं। Daily करंट अफेयर क्विज में आज हम देखेंगे 11 सितंबर की करंट अफेयर को, जो कि सभी परीक्षाओं के लिए महत्वपूर्ण रहेगी। Daily करंट अफेयर क्विज में मैं आपको डेली 10 मिनट में 20 करंट अफेयर के क्वेश्चन आंसर्स को कवर कराता हूं, जो कि पूरे दिन की करंट अफेयर होती है। अगर आप लोग इस वीडियो का नोटिफिकेशन रेगुलर लेना चाहते हैं तो चैनल को अभी सब्सक्राइब कर लेना। आज का हमारा रिवीजन क्वेश्चन है, हाल ही में पेरिस पैरालंपिक में पुरुषों की भाला फेंक स्पर्धा में नवदीप सिंह ने कौन सा पदक जीता है? इस क्वेश्चन का आंसर सभी स्टूडेंट कमेंट बॉक्स में बताएंगे। शुरू करते हैं आज की करंट अफेयर को और पहला क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर है। चौवनवीं जीएसटी काउंसिल की बैठक में कैंसर की दवाओं पर जीएसटी दर घटाकर कितना कर दिया गया है? पहले क्वेश्चन का राइट आंसर रहेगा पाँच परसेंट, यानी कि डी राइट आंसर रहेगा। दूसरा क्वेश्चन है, हाल ही में संसदीय राजभाषा समिति का अध्यक्ष किसे चुना गया? सही आंसर रहेगा दोस्तों अमित शाह जी को। दूसरे क्वेश्चन का राइट आंसर सी हो जाएगा। तीसरा क्वेश्चन है, प्रधानमंत्री मत्स्य किसान समृद्धि सह योजना का शुभारंभ किसने किया? राजीव रंजन सिंह, यानी कि तीसरे क्वेश्चन का राइट आंसर बी हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर फोर है, अखिल भारतीय आयुर्विज्ञान संस्थान एम्स ने किस शहर में एक तंबाकू निवारण क्लिनिक यानी कि टीसीसी का उद्घाटन किया? राइट आंसर रहेगा New Delhi. C is the right answer. Question number five है, केंद्र सरकार ने सर्वोच्च न्यायालय में सरकार के पक्ष के लिए कितने अतिरिक्त सॉलिसिटर जनरल की नियुक्ति के प्रस्ताव को मंजूरी दी है? पांचवें क्वेश्चन का राइट आंसर रहेगा सिक्स, यानी कि A is the right answer. प्यारे दोस्तों, अगर आप लोग किसी भी कॉम्पिटिटिव एग्जाम की तैयारी करते हैं तो आप हमारी मास्टर PDF ले सकते हैं। देखिए, मास्टर PDF एक ऐसी PDF है जिसमें सब कुछ आपको मिल जाता है एक ही PDF में। बट ऐसा नहीं है कि आप एक ही PDF ले सकते हैं, आप कोई भी अलग-अलग PDF भी ले सकते हैं।
वन सेवेंटी रुपीज़ की ये PDF <clears throat> होती है, आप चाहे तो सारी साथ में ले सकते हैं वन सेवेंटी रुपीज़ में। इसका लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दिया हमने, वहाँ पर क्लिक करके पेमेंट करके ले सकते हैं। और बारकोड से पेमेंट करना है या फिर पेमेंट नहीं होता है तो इस नंबर पर आप हमसे व्हाट्सएप पर कांटेक्ट कर सकते हैं। <clears throat> छठा क्वेश्चन है, नागरिक उड्डयन पर दूसरे एशिया प्रशांत मंत्री स्तरीय सम्मेलन की मेजबानी कौन सा देश करेगा? <clears throat> राइट आंसर रहेगा भारत, यानी कि B is the right answer. Question number सात है, एशियन गेम्स 2026 में किस खेल को शामिल करने की घोषणा हुई? क्वेश्चन नंबर सात का सही आंसर रहेगा योगासन, यानी कि A is the right answer. Question number आठ है, हाल ही में भारत ने सार्वजनिक क्षेत्र लेखा परीक्षा से सहयोग के लिए किस देश के साथ समझौता ज्ञापन पर हस्ताक्षर किया? आठवें क्वेश्चन का राइट आंसर रहेगा संयुक्त अरब अमीरात, यानी कि C is the right answer. Question number nine है, सितंबर 2024 में एशियाई तटरक्षक एजेंसियों के प्रमुखों की बीसवीं बैठक कहाँ पर आयोजित की गई? क्वेश्चन नंबर नाइन का सही आंसर रहेगा दक्षिण कोरिया, यानी कि A is the right answer. Question number दस है, वैश्विक मादक पेय निर्यात सूचकांक में भारत किस स्थान पर है? क्वेश्चन नंबर दस का सही आंसर रहेगा चालीसवें स्थान पर, यानी कि सी करेक्ट आंसर रहेगा। क्वेश्चन नंबर दोस्तों यहाँ पर ग्यारहवा क्वेश्चन है, 10 से 11 सितंबर 2024 के बीच ब्रिक्स समूह के राष्ट्रीय सुरक्षा सलाहकारों का सम्मेलन कहाँ पर आयोजित किया गया? देखिए, सेशन आपको अच्छा लगे तो लाइक करिए, शेयर करिएगा दोस्तों के साथ में। और ये वीडियो सुबह साढ़े छः बजे आती है only top study YouTube channel पर, तो आप इस वीडियो को ज़रूर देख लिया करें। राइट आंसर रहेगा मास्को, यानी कि ए करेक्ट आंसर हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर बारह है, हाल ही में किस दक्षिण अमेरिकी देश ने जंगल की आग के कारण राष्ट्रीय आपातकाल घोषित किया है?
बारहवें क्वेश्चन का राइट आंसर रहेगा बोलिविया, यानी कि B is the right answer. Question number thirteen है, रक्षा मंत्रालय ने सू थर्टी एम के आई विमान के लिए 240 एरो इंजन खरीदने के लिए किस संस्था के साथ छब्बीस हजार करोड़ रुपए का समझौता किया है? क्वेश्चन नंबर थर्टीन का राइट आंसर रहेगा एच ए एल, यानी कि सी राइट आंसर रहेगा। क्वेश्चन नंबर फोर्टीन है, 2025 में क्वाड शिखर सम्मेलन का आयोजन किस देश में किया जाएगा? क्वेश्चन नंबर फोर्टीन का सही आंसर रहेगा इंडिया में, यानी कि ए सही उत्तर रहेगा। क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन है, हाल ही में <clears throat> किस देश के दिग्गज ऑलराउंडर मोइन अली ने अंतर्राष्ट्रीय क्रिकेट से संन्यास लिया है? पंद्रहवें क्वेश्चन का राइट आंसर रहेगा इंग्लैंड, यानी कि बी करेक्ट आंसर रहेगा। क्वेश्चन नंबर सिक्सटीन है, हाल ही में कौन सी राज्य सरकार सेमी सेमिकॉन इंडिया का आयोजन करेगी? सही आंसर रहेगा उत्तर प्रदेश सरकार, यानी कि सी करेक्ट आंसर रहेगा। सत्रहवां क्वेश्चन है, हाल ही में केंद्रीय पर्यावरण मंत्रालय के स्वच्छ वायु सर्वेक्षण 2024 में कौन सा शहर शीर्ष पर रहा है? राइट आंसर रहेगा सूरत, यानी कि बी करेक्ट आंसर हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर अट्ठारह है, हाल ही में किसे राष्ट्रीय स्वास्थ्य मिशन के लिए राज्य मिशन निर्देशक नियुक्त किया गया है? विनय गोयल को, यानी कि बी करेक्ट आंसर रहेगा। क्वेश्चन नंबर उन्नीस है, हाल ही में अरुण गोयल को किस देश में भारत का अगला राजदूत नियुक्त किया गया है? क्रोएशिया में, यानी कि उन्नीसवें क्वेश्चन का राइट आंसर सी हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर बीस है, हाल ही में किसने अमेरिकी ओपन पुरुष खिताब जीता है?
जेनिक सिनर, यानी कि बीसवें क्वेश्चन का राइट आंसर बी हो जाएगा। प्यारे दोस्तों, ये तो थे हमारे 20 करंट अफेयर के क्वेश्चन आंसर्स। अब बात कर लेते हैं आज के होमवर्क के बारे में। आज का हमारा होमवर्क का क्वेश्चन है, हाल ही में दूसरा अंतर्राष्ट्रीय बौद्ध मीडिया सम्मेलन कहाँ आयोजित किया जाएगा? इस क्वेश्चन का आंसर सभी स्टूडेंट कमेंट बॉक्स में बताएंगे। जो इसका सही उत्तर रहेगा दोस्तों वो मैं आपको कल की वीडियो में बता दूंगा। आज का हमारा क्वेश्चन ऑफ द डे है, पृथ्वी के कुल क्षेत्रफल का कितना प्रतिशत भूमि है? मेरे प्यारे दोस्तों, इस क्वेश्चन का सही आंसर रहेगा चालीस प्रतिशत, यानी कि बी करेक्ट आंसर रहेगा। और देखिए, कल का हमारा होमवर्क का क्वेश्चन था, अंतर्राष्ट्रीय साक्षरता दिवस प्रतिवर्ष कब मनाया जाता है? तो सही आंसर रहेगा आठ सितंबर को, यानी कि बी करेक्ट आंसर रहेगा। और प्यारे दोस्तों, अगर आप लोगों ने अभी तक Only Top Study App नहीं Download किया है तो इसको Download कर लीजिए, क्योंकि यहाँ पर आपको टेस्ट सीरीज मिलती है सबसे कम प्राइस में। और अगर आप लोगों ने अभी तक मास्टर PDF नहीं ली है तो वन सेवेंटी रुपीज़ की मास्टर PDF है, जिसमें आपको सारे सब्जेक्ट मिल जाएंगे, वो भी पूरी लाइफ टाइम के लिए आप कितनी बार भी पढ़ सकते हैं। डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मास्टर PDF का लिंक अवेलेबल है। Only top study dot com ये हमारी वेबसाइट है, वहाँ से जाके आप कोई भी अलग-अलग PDF परचेज कर सकते हैं। ये हमारा व्हाट्सअप नंबर है, इस पर भी आप हमें मैसेज कर सकते हैं, बट मैसेज डायरेक्ट और केवल PDF से रिलेटेड ही कर सकते हैं। व्हाट्सअप पर इस पर मैसेज कर सकते हैं। सेशन अच्छा लगे तो लाइक शेयर करिए, चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब करिए, बेल आइकन को ऑन रखिए ताकि आगे आने वाली कोई भी वीडियो मिस ना हो। Thank you so much, bye bye everyone, take care, ख्याल रखिए अपना, मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में।